ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। श्रीमद्भगवद् गीता साधक संजीवनी अध्याय 10 श्लोक संख्या 21 एवं 22। आदित्या नामहं विष्णुर्ज्योतिषां रविरंशुमान मरीचिर्मरुतामस्मि नक्षत्राणामहं शशि। इन विभूतियों में षष्ठी का प्रयोग किया गया है। षष्ठी का प्रयोग निर्धारण अर्थात मुख्यता के अर्थ में भी होता है और संबंध के अर्थ में भी। जहाँ निर्धारण में षष्ठी होती है वहाँ हिंदी की में विभक्ति का प्रयोग होता है और जहाँ संबंध में षष्ठी होती है वहाँ हिंदी की का की विभक्तियों का प्रयोग होता है। उदाहरणार्थ इस श्लोक में पूर्वार्ध में निर्धारण के अर्थ में और उत्तरार्ध में संबंध के अर्थ में षष्ठी का प्रयोग हुआ है। श्लोक का अर्थ समझें। मैं अदिति के पुत्रों में विष्णु या वामन और प्रकाशवान वस्तुओं में किरणों वाला सूर्य हूँ। मैं मरुतों का तेज और नक्षत्रों का अधिपति चंद्रमा हूँ। आदित्यामहम विष्णु। अदिति के धाता, मित्र आदि जितने पुत्र हैं उनमें विष्णु अर्थात वामन मुख्य हैं। भगवान ने ही वामन रूप से अवतार लेकर दैत्यों की संपत्ति को दान रूप से ले लिया और उसे अदिति के पुत्रों या देवताओं को दे दिया। बारह महीने में जो बारह आदित्य होते हैं उनमें कार्तिक मास के सूर्य का नाम भी विष्णु है। ज्योतिषाम रवि रंशुमान, चंद्रमा, नक्षत्र, तारा, अग्नि आदि <clears throat> जितने भी प्रकाशवान चीजें हैं उनमें किरणों वाला सूर्य मेरी विभूति है, क्योंकि प्रकाश करने में सूर्य की मुख्यता है। सूर्य के प्रकाश से ही सभी प्रकाशवान होते हैं। मरीचिर मरुता अम अस्मि। सत्वज्योति, आदित्य, हरित आदि नामों वालों को उनचास मरुत हैं। उनका मुख्य तेज मैं ही हूँ। उस तेज के प्रभाव से ही इंद्र के द्वारा दिति के गर्भ से सात टुकड़े करने पर और उन सातों के फिर सात टुकड़े करने पर भी वे मरे नहीं, प्रत्युत एक से उनचास हो गए। नक्षत्राणाहम शशि। अश्विनी, भरती, कृतिका आदि जो सत्ताईस नक्षत्र हैं उन सबका अधिपति चंद्रमा मैं हूँ।
इन विभूतियों में जो विशेषता या महत्ता है वह वास्तव में भगवान की है। इस प्रकरण में जिन विभूतियों का वर्णन आया है उनको भगवान ने विभूति रूप से ही कहा है, अवतार रूप से नहीं। जैसे अदिति के पुत्रों में वामन मैं हूँ, शस्त्रधारियों में राम मैं हूँ, वृष्णि वंशियों में वासुदेव या कृष्ण और पांडवों में धनंजय या अर्जुन मैं हूँ, इत्यादि। कारण कि यहाँ प्रसंग विभूतियों का है।